Samajwadi Party प्रमुख Akhilesh Yadav Kannauj लोकसभा सीट से चुनाव लड़ सकते हैं और Tej Pratap Yadav का टिकट कट सकता है। ऐसी संभावना इसलिए जताई जा रही है क्योंकि पार्टी की लोकल यूनिट ने उनसे अपने भतीजे Tej Pratap Yadav को इस सीट से मैदान में उतारने के फैसले को बदलने की गुजारिश की है। इस संबंध में आखिरी और आधिकारिक फैसला Samajwadi Party द्वारा लिया जाएगा। आपको बता दें, तेज प्रताप को Kannauj जाकर नामांकन करना था, लेकिन अब वो टल गया है। सूत्र बताते हैं कि Akhilesh Yadav 25 अप्रैल को Kannauj से नामांकन कर सकते हैं, यानी अगले 24 घंटे में Akhilesh Yadav कोई बड़ा खेल कर सकते हैं। Kannauj सीट से Tej Pratap को मैदान में उतारने के लिए Akhilesh Yadav के फैसले को स्थानीय नेता मानने को तैयार नहीं है। आपको बता दें कि इस बार के चुनाव में अब तक यादव परिवार के पांच लोगों की उम्मीदवारी का ऐलान हो चुका है। मैनपुरी सीट से Akhilesh Yadav की पत्नी Dimple Yadav, फिरोजाबाद से Akhilesh Yadav के चचेरे भाई अक्षय यादव, बदायूं सीट से चचेरे भाई आदित्य यादव और आजमगढ़ लोकसभा सीट से चचेरे भाई धर्मेंद्र यादव मैदान में हैं। जबकि पांचवें नंबर पर Kannauj सीट Tej Pratap के नाम का ऐलान हुआ, लेकिन अब यहां से Akhilesh Yadav के चुनाव लड़ने की अटकलें तेज हो गई हैं। पिछले दिनों Samajwadi Party ने लिस्ट जारी करते हुए Kannauj और बलिया सीट से प्रत्याशियों का ऐलान किया था। अखिलेश ने Kannauj से अपने परिवार के सदस्य और लालू प्रसाद यादव के दामाद Tej Pratap Yadav को टिकट दिया, जबकि बलिया से सनातन पांडे को मैदान में उतारा। Kannauj सीट को लेकर बहुत दिनों से Samajwadi Party में असमंजस की स्थिति थी और ये कहा जा रहा था कि खुद SP मुखिया Akhilesh Yadav इस सीट से चुनाव लड़ सकते हैं। हालांकि उस वक्त ये तस्वीर जरूर साफ हुई जब अखिलेश ने अपने भतीजे को पुरानी सीट से मैदान में उतार दिया, Tej Pratap को। लेकिन अब फिर से अटकलें लग रही हैं कि अगले 24 घंटे में Akhilesh Yadav खुद Kannauj से मैदान में उतर सकते हैं। आपको बता दें, Tej Pratap Yadav के पिता रणवीर सिंह यादव Akhilesh Yadav के चचेरे भाई थे। उनका 36 वर्ष की उम्र में निधन हो गया था। वो राजनीति में सक्रिय थे और ब्लॉक प्रमुख भी रहे। उसके बाद उनकी पत्नी मृदुला यादव भी सैफई की ब्लॉक प्रमुख रहीं। Tej Pratap की पत्नी राजलक्ष्मी बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव की बेटी हैं। वहीं Tej Pratap Yadav की बात करें तो वो मैनपुरी से सांसद रह चुके हैं। जब नेताजी मुलायम सिंह यादव ने 2014 के चुनावों में दो सीटें आजमगढ़ और मैनपुरी से चुनाव लड़ा था और दोनों सीट से जीत गए थे। उसके बाद उन्हें मैनपुरी सीट छोड़ दी थी, जिस पर हुए उपचुनाव में सपा ने Tej Pratap को मैदान में उतार दिया था और वो पहली बार देश की सबसे बड़ी पंचायत में पहुंचे थे। हालांकि 2019 के चुनाव में Tej Pratap को टिकट नहीं दिया गया था और मैनपुरी से नेताजी ने चुनाव लड़ा था। जब मुलायम सिंह का निधन हो गया तो उसके बाद इस सीट पर हुए उपचुनाव में Dimple Yadav ने जीत हासिल की थी। और अब इस बार Kannauj से Tej Pratap Yadav को पहले टिकट दिया गया, लेकिन अब अटकलें यही हैं कि खुद Akhilesh Yadav Tej Pratap का टिकट काट कर यहां से मैदान में उतर सकते हैं।